Today we will discuss numerical on density. एक क्वेश्चन पक्का आता है न्यूमेरिकल के लिए। देखो डेंसिटी का फॉर्मूला हो जाएगा D is equal to Z multiply M divided by A का cube multiply N A. D आपका डेंसिटी हो गया, Z आपका नंबर ऑफ एटम हो गया, जैसे बी सी सी के लिए टू, एफ सी सी के लिए फोर, ठीक है, इस तरीके से। मास आपका एम हो गया, ए मतलब एज ऑफ क्यूब, ठीक है, जो आपको मोस्टली पिकोमीटर में दिया होगा पीएम में। फिर यहाँ पे एक यूनिट सी देख लेना, one P M is equal to ten की power minus twelve metre and one P M is equal to ten की power minus ten centimetre, right, क्योंकि वन वन मीटर में क्या होता है, हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो इस तरीके से आप इसको सोल्व कर लोगे। चलो, और एवोगैड्रो आपका ये चीज़ होगी, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर एक शॉर्टकट सी ट्रिक बताता हूँ। जब हम मास लेंगे किसमें, केजी में, ठीक है, तो जो आपका एज होगा एच, ठीक है, वो चलेगा हमारा मीटर में। और जब आप मास को लोगे ग्राम में, तो जो आपकी एज होएगा वो आपका क्या चलेगा, सेंटीमीटर में। ये पॉइंट आपको नोट करनी है। मास केजी में जो एज की लेंथ मीटर में चलेगा, अगर आपका मास ग्राम में है तो उसके बाद क्या होएगा, सेंटीमीटर में। बाकी टोटल कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम क्या कर लेते हैं, एक क्वेश्चन कर लेते हैं। देखो, N H an element have B C C centre cube, most important question है ये, with a cell edge of 288 picometre, ठीक है। तो मैंने लिख लिया Z density is equal to Z multiply में मास डिवाइडेड बाय में ए का क्यूब, ठीक है, मल्टीप्लाई में N A. An element have B C C हो गया, यानी जेड की वैल्यू आपको कितनी पता लगी, टू, क्लियर, ठीक है। मल्टीप्लाई एज हमें पिकोमीटर में दे रखा है, ठीक है, और डेंसिटी हमें ग्राम में चल रही है, तो ऑटोमेटिक आपको ए को क्या करना पड़ेगा, ए हम लेंगे two eight eight multiply ten की power minus ten centimetre, clear. Mass इन्होंने दे रखा है टू जीरो एट, ठीक है, तो मास दे रखा है two zero eight divided by, ठीक है, और डेंसिटी हमें दे रखी है कितनी, सेवन पॉइंट टू, डेंसिटी की वैल्यू है सेवन पॉइंट टू इंटू में टेन की पावर सेवन पॉइंट टू सॉरी, ठीक है, सेवन पॉइंट टू दे रखी है। ए की वैल्यू पुट कर दो, two eight eight multiply ten की पावर माइनस टेन क्यूब में। मोस्ट ऑफ बच्चे ये क्यूब नहीं लगाते, क्यूब में करना है, और हमें यहाँ से क्या निकालना है, एन ए। तो करो इसको सोल्व, सेवन पॉइंट टू जेड हमारा टू, टू जीरो एट ग्राम में, और ये two eight eight multiply two eight eight multiply two eight eight, और ये टेन की पावर माइनस थर्टी, ठीक है, और ये हमारा क्या हो जाएगा, एन ए। एन ए को वहाँ ले जाओ, ठीक है, N A is equal to two multiply two zero eight seven point two two eight eight multiply two eight eight multiply two eight eight, और ये ऊपर जाके क्या आएगा, टेन की पावर थर्टी, ठीक है, और यहाँ से हम इसको सोल्व कर लेंगे, ठीक है, हमारा जो भी आएगा वो एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। क्लियर? एक क्वेश्चन तो हमारा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन देखो क्या है, a silver crystallize in F C C if the edge of length edge of cell is four point zero seven into ten की power minus eight centimetre and density is this, calculate the atomic mass. Then density is equal to Z multiply में मास डिवाइडेड बाय में ए का क्यूब एन ए। हो गया। अब देखो क्या है, इन्होंने दे रखा है एफ सी सी, यानी जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर, मास निकालना है हमें, डेंसिटी इन्होंने दे रखी है ten point five gram पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, और एज इन्होंने ऑलरेडी दे रखा है, ए की वैल्यू इन्होंने पहले ही दे रखी है four point zero seven into ten की पावर माइनस एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो पुट करो, डेंसिटी है हमारा टेन पॉइंट फाइव, जेड है हमारा फोर क्योंकि एफ सी सी है, मास, मास हमें निकालना है, ए की वैल्यू है फोर पॉइंट जीरो सेवन, ठीक है, थ्री कर दिया और इसको भी टेन की पावर एट का सीधा ट्वेंटी फोर कर दिया क्योंकि क्यूब करते, ठीक है। और हमें एफ एन ई की वैल्यू हमें पता ही होती है सिक्स पॉइंट जीरो ना दे रखे तो यही लेनी है, टू इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। यहाँ से एम आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। बस एक ही बात क्या बताई, अगर मास केजी में है तो ए आपको मीटर में लेना है, मास अगर ग्राम में है तो ए आपको सेंटीमीटर में लेना है। इसके बाद सारे डेंसिटी के आपके न्यूमेरिकल हो जाएंगे।